हेलो वेलकम स्टूडेंट। तो आज के इस वीडियो में हम आपका स्वागत करते हैं इस स्टडी नॉलेज चैनल पे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको यूपी पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम के जो क्वेश्चंस हैं हम वो आपको बताने वाले हैं, ठीक। चलिए तो ध्यान दीजिएगा, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। क्या ध्यान देना है कि इस चैनल पर आपको पांच अलग-अलग राज्यों के polytechnic Entrance Exam के क्वेश्चंस हल कराए जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो ये वीडियो ध्यान दीजिएगा, ये वीडियो केवल यूपी पॉलिटेक्निक वालों के लिए ही है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, इसका पहला क्वेश्चन क्या है आज का। इसमें पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन ठोस नहीं है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं चार ठो। ऑप्शन क्या है ध्यान दीजिएगा। पहला ऑप्शन आपका क्या है, पहला ऑप्शन दिया ये सभी, सोडियम, पोटेशियम, पारा। तो इन चारों ऑप्शन में से आपका एक ऑप्शन सही होगा, जो कि कौन सा आंसर हो जाएगा इसका, इसका सही आंसर हो जाएगा पारा। ये जो पारा है ना, ये क्या है, इनमें से ठोस नहीं है ये, ठीक। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। दूसरे क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है। आपके ऑप्शन दिए गए चार ठो, बॉक्स, बॉक्साइड है, डिलोमाइट है, लिग्नाइट है, कॉपर है। तो इन चारों ऑप्शन में से अगर आपको आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बता सकते हो। अगर जिसको समझ में नहीं आ रहा है, उसे नहीं पता है, तो हम इसका उत्तर बता देते हैं। अगर आ रहा है तो ठीक है, वरना इसको मिला लीजिएगा, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बॉक्साइट। तो एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है, बॉक्साइट, यानी आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा, सही होगा, ठीक। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन की। तो क्वेश्चन नंबर तीन में आपसे क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु नहीं है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं स्टील, इनमें से कोई नहीं, तांबा, पीतल। इसमें मिश्र धातु कौन सा नहीं है। क्वेश्चन को हल करते समय आपको क्वेश्चन जरा ध्यान से पढ़ना होगा, क्या है क्या नहीं है, यही इसी में बच्चे डाउट हो जाते हैं और जल्दबाजी में टिक करते हैं, यही गलत हो जाता है। तो इसमें सही उत्तर इसका हो जाएगा क्या, इसका सही उत्तर हो जाएगा तांबा। जो तांबा है वो मिश्र धातु नहीं है, ठीक। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चौथे की। तो क्वेश्चन नंबर चौथा क्या है, निम्नलिखित धातुओं में से सर्वाधिक हीन चालक कौन सा है। आपका ऑप्शन दिया गया है सिल्वर है, स्वर्ण है, लोहा है, सीसा है। तो इन चारों ऑप्शन में से आपका सही उत्तर हो जाएगा सीसा। सीसा क्या है, सर्वाधिक हीन चालक धातु है, ठीक है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पांच की। तो क्वेश्चन नंबर पांच में क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में सबसे भारी धातु है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं चांदी, यूरेनियम, एल्यूमिनियम, तांबा। तो इन चारों ऑप्शन में से आपका सही उत्तर जो होगा वो क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा यूरेनियम। तो ऑप्शन नंबर आपका दूसरा क्या होगा, सही होगा, ठीक है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर छह की। तो क्वेश्चन नंबर छह में क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर छह में आपसे पूछा जा रहा है निम्न में से कौन सीमेंट का मुख्य संघट संगठन संघटक है। तो इसमें आपका ऑप्शन क्या दिया गया है, पहला है राख, ठीक है, उसके बाद जिप्सम, उसके बाद चूना का पत्थर या फिर मटी मटियार। तो इन चारों ऑप्शन में से आपका सही उत्तर क्या होगा? देखिए यहाँ पे सीमेंट का मुख्य संगठक पूछा जा रहा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चूना पत्थर। ठीक है, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सात की, तो क्वेश्चन नंबर सात में आपसे क्या पूछा जा रहा है, मानव निर्मित तत्व की पहचान कीजिए। जो मानव द्वारा निर्मित तत्व है उसका नाम क्या है? कार्बन है, ठीक है, कैलिफोर्नियम है, सोना है, कैल्शियम है। तो इन चारों ऑप्शन में से इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या, क्या हो जाएगा? कैलिफोर्नियम। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर दूसरा क्या होगा? सही होगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ की, तो क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा जा रहा है प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में भी पाया जाता है। ऑप्शन क्या है आपका? ऑप्शन दिया गया है चांदी, सोना, तांबा और ये सभी। तो इन चारों ऑप्शन में से इसका सही उत्तर जो होगा हो जाएगा ये सभी। ये सभी क्या है? प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं। सोना भी पाया जाता है, चांदी भी पाया जाता है, तांबा भी पाया जाता है, तो मतलब ये सभी पाए जाते हैं। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर नौ की, तो क्वेश्चन नंबर नौ में क्या पूछा जा रहा है? क्वेश्चन नंबर नौ में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सी धातु का गलनांक इतना कम है? ठीक है, कौन सी धातु का गलनांक इतना कम है? आपके ऑप्शन दिए गए हैं, आ, कम है कि वह हाथ में लेते ही पिघल जाता है। कौन सा ऐसा धातु है जिसका गलनांक इतना कम है कि जब उसे हाथ में लेंगे तो क्या हो जाएगा? पिघल जाएगा। तो इसका ऑप्शन दिया गया है पहला, इनमें से कोई नहीं, गैलियम, सोडियम, पोटेशियम। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका गैलियम। तो गैलियम एक ऐसा धातु है जिसका गलनांक बहुत कम होता है, इतना कम होता है कि इसको हाथ में जब लेंगे तो ये क्या हो जाएगा? पिघल जाएगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दस की, तो क्वेश्चन नंबर दस में आपसे पूछा जा रहा है सोडियम बाइकार्बोनेट का वाणिज्य नाम है। वाणिज्य नाम मतलब कि इसमें कौन सा हो जाएगा? वॉशिंग सोडा, ए सोडा एस, इसमें से कोई नहीं, बेकिंग सोडा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका क्या? इसका सही उत्तर हो जाएगा बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा इसका नाम इसलिए हो जाएगा क्योंकि ये ये जो सोडियम कार्बोनेट है इसका वाणिज्य नाम इसका होता है। सोडियम बाइकार्बोनेट का वाणिज्य नाम क्या होता है? बेकिंग सोडा होता है। ठीक है, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह की, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे पूछा जा रहा है ओजोन परत मुख्यतः कहाँ अवस्थित अव्यवस्थित अवस्थित रहती है? आपका ऑप्शन दिया गया है स्ट्रे स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है, स्फीयर और ट्रोपोस्फियर, नाम थोड़ा अजीब है, इनमें से कोई नहीं, आयनोस्फीयर। तो इन चारों ऑप्शन में से आपका सही उत्तर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर। ठीक है, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बारह में, तो क्वेश्चन नंबर बारह में क्या पूछा जा रहा है? ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में किस देश का सर्वाधिक योगदान है? आपका ऑप्शन दिया गया है संघ आरा अमेरिका, ठीक है, भारत, जापान, चीन। तो ध्यान दीजिएगा इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा संग्रह अमेरिका।
ठीक, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह की। तो क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे क्या पूछा जा रहा है? क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे पूछा जा रहा है कठोर जल से कैल्शियम और मैग्नीशियम निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है, कठोर जल से कैल्शियम और मैग्नीशियम निकालने की जो प्रक्रिया है उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कोई नहीं, या फिर फिल्ट्रेशन कहते हैं, या फिर आवास क्या है अवसादन कहते हैं, या फिर जल मृत्युकरण मृदुकरण कहते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा फिल्ट्रेशन कहते हैं। ठीक, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह की। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सी कौन से एक एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? आपके ऑप्शन दिया गया है आर्गन, नियान, हीलियम, जीनान। तो इसका सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा जीनान। ठीक है, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या पूछा जा रहा है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा जा रहा है वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती है, मतलब नहीं होती है, हीलियम, रेडान, आर्गान, नियान। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? रेडान। तो रेडान जो होता है वो ये वायु में जो नोबेल गैस की बात हो रही है तो ये नहीं होता है। ठीक है, बात करें क्वेश्चन नंबर सोलह। तो क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सोलह में आपसे क्या पूछा जा रहा है? एक विद्युत बल्ब के जीवन को एक विद्युत बल्ब के जीवन को बढ़ाने के लिए सामान्यतः उसे किससे भरा जाता है या फिर भरा जाता है? तो इसका ऑप्शन दिया गया क्रिप्टॉन, आर्गान, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? आर्गन। ठीक, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह में पूछा जा रहा है विद्युत बल्ब में प्रयुक्त गैस कौन सी है? रेडान, अक्रिय गैस, आर्गन, हाइड्रोजन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? इसका सही उत्तर हो जाएगा अक्रिय गैस। ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर दूसरा है, क्या होगा? सही होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं। इसमें पूछा जा रहा है मौसम विज्ञान संबंधी प्रेक्षण के लिए, ठीक है, निम्नलिखित में से किसको गुब्बारों में भरने में उपयोग में लाया जाता है? आपका ऑप्शन दिया गया है मीथेन, नाइट्रोजन, हीलियम, हाइड्रोजन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हीलियम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस में पूछा जा रहा है कि अक्रिय गैसों की खोज करने वाले का करने का श्रेय किसे प्राप्त है? आपका ऑप्शन दिया गया है इनमें से कोई नहीं, रैमजे, सिले और लोकेयर। तो ये सब वैज्ञानिक का नाम है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? इसका सही उत्तर हो जाएगा रैमजे। इसका ऑप्शन नंबर दो आपका सही होगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की। तो इसमें पूछा जा रहा है भू पर परपटी में, ठीक है, भू परपटी में सबसे कम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। आपके ऑप्शन है स्टैटिन, इनमें से कोई नहीं, मैग्नीज, क्लोरीन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? इसका सही उत्तर हो जाएगा स्टैटिन, यानी ऑप्शन नंबर आपका पहला क्या होगा? सही होगा। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ठीक है, चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।